कुछ इस में स एक गें क्यों हो रहा क्स्टमर रिपीट क्यूं के जा रहा एक बार माल लेकर क्यों आ रहा एक बार क्स्टमर केवार क्यों निया रहा है क्या कारण है कभी देखे हैं आज 8 से 10 आज टिप्स बताऊंगा वीडियो में लाज तक बने रही है पूरा टिप्स समझे है कस्टमर लौट के आएगा दुबारा आएगा और यह सुनिश्चित हो जाएगा कि यहां से हमको अच्छा जिन्स मिल रहा है कुछ नहीं मुझ मांगी किमत देके जाएगा जिन्स लेके जाएगा यह 8 से 10 टिप्स दिखे वीडियो में लाज तक बने रही है चैनल पर नए है तो दिवान गार्मेंट को सब्सक्राइब कर ल आज यह 8 से 10 टिप्स बताऊंगा कि कश्टमर कभी गेन नहीं होएगा कभी छोड़ के जाएगा नहीं जब ही उसका मन करेगा जब ही उसको जीन्स खरीदना होएगा आपकी दुकान पर आएगा तो होलसेल भाईयों के लिए वीडियो जरूर देखने चाहिए क्योंकि जब होलसेल खरीदने आते हैं तो जीन्स में देखते क्या हैं तो दोस्तों सबसे पहले जीन्स का देखना है सबसे पहले जो आता है वो आता है फिटिंग कस्टमर अगर फिटिंग की जीन्स लेके जा रहा है उसको परापर जीन्स बैट रही है कपड़ा अच्छा है, फिटिंग बराबर है, कपड़ा कितना भी अच्छा रहे, अगर उसकी फिटिंग बराबर नहीं है, तो कस्ट्मर को जीज नहीं पसंद आएगी, दुबारा न तो लेबल देखेगा और न आपकी साम देखेगा. तो सबसे पहले customer को जो दिमाग में बढ़ती है, कपड़े के बाद पहला जो number रहता हो है fitting का, तो fitting में हम सबसे पहले देखेंगे, उसका back friend का जो low rise है, back friend का जो distance कितना है, क्योंकि दिश्टेंस है 3 इन्च का है, और 3.5 इन्च का देखना है, minimum 2.5 इन्च का होना चेह, 1.5 से 3 वह 28 साइज का है तो पॉने 6 से 6 के भीच में पहनता है सारे 5 भी कोई-कोई पहनता है जो पथ्ले हैं इसली में वह सारे पांचिंज का बैठता है तो 28 साइज का बोटम सारे पांच से पौने छे 6 के बाद नहीं होना चाहिए एस सेकेंड نंबर 3 झाई नंबर चलता है और जो चैन के नीचे के भाग का क्रोथ साइज है ओ भी ज्यादा बाड़ा नहीं होना चाहिए थार्ड नंबर है फोर्थ नंबर है जीन्स के अंदर का सिलाई अगर वाइट डेनम ले रहे हैं तो वाइट डेनम में देखिए कि अंदर का पूरा मटेरियर जो धागे है इस्टिचिंग है वालाख है चैन है वो पूरी प्रापर वाइट है या नहीं है क्योंकि अक्सर वाइट कलर देखा जाता है पहने के बाद देखा जाता है कि अगर गीला होता है या धोया जाता है पाक्टिंग उसमें अधर साइट की लगी है मालों वाइट में कोई कलर का लगा है तो कभी कभी पॉक्टिंग का कलर छूड़ जाता है वास के बाद धुलाई के बाद वास छूड़ जाता और जीन्स में उदाग लग जाता है कस्टमर इससे बहुत परेसान होता हूँ और नेक्ट टाइम ओव वाइट जीन्स ना खरीदने की तो आपके दुकान प की अगर वाइक की ब्रैंड की नहीं है तो चाइना की जिन से आती है जो चाइने की चैंस आती है वो सबसे इसमूथ और बराबर चलती है तो चैंड है उसका साइड का फाइट का सिलाई जो स्टिचिंग देखेंगे कभी कभी पहने के बाद खुल जाती है तो हमको प्राप जीन से पहनते हैं जो अपना फ्रेंड पाकेट होता इसमें का जाती कभी कभी बैटने आ उठने के बाद बाहन निकल आती है क्योंकि अगर हल्की कौलिटी का जीन देखा जाते इसमें बहुत छूटा सा जाती काटा होता है तो उसको प्रापर देखना है कि भाई जो हाला ह निचेशे या उसके बार है जो जाता है कम से कम से तो एंच Kalau ना चाहिए वह अंदर है या नहीं ऑlu प्रापर देखना है ट्वी झजिंस पहनता है और उसका जाती बहर आजाता है कि उसको अच्छा कर बैक पॉंटी ऑंका दैगए की परेक पार्किट बरापर तेता है या गिर जाता है नीचे या बैक से यो का जो शाइद है जो बयट का है बेसे जो नीचे का भाग तीन सालर्ति इंच के अंदर फांकेत होना चीजिसंते हैं तो जिस पहनते हैं तो पके अगर गल से टीन साड़िसे अंदर तो कोई प्रावल्म में अगर उससे नीचे है इंसान का गिर जाता है वह विशेज ध्यान देना है कि पाकेट नीचे बिल्कुन भी नहीं होना चाहिए जो बेल्ट है बेल्ट से 3.30 इंच के अंदर होना चाहिए तो अगर किसी कस्तमर का जिन से पहना है और पाकेट ब निकल जाता है यह पैंड मेरे को नहीं पहना है तो होलसेल भाईयों और रिटेलर भाईयों आप तोनों के लिए हैं कि जिन्स जबी आप खरीद में जा रहे हैं तो बेल से पार्केट का भी देख लीजिए कि बराबर प्रापर जगा पर है या नहीं है तीन सारे तीन इंच के अंदर होना चाहिए यह चार-पांच चीजें हैं जो हमको जिन्स में ध्यान देना है असा करता हो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद है तो एक लाइक जरूर कीजिए बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू जहिं झाल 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 झाल